संप्रदान कारक चतुर्थी विभक्ति के प्रश्नों को आज हम लोग कर लेंगे। तो अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे। हम लोग सिर्फ उन्हीं प्रश्नों को करेंगे जिसे आप लोगों को करना है। तो यहाँ फर्स्ट एक्सरसाइज में जब हम आते हैं, यहाँ पर लिखा गया है कि संस्कृत में आंसर करना है। तो कंप्लीट सेंटेंस में आंसर कीजिएगा आप लोग। फर्स्ट वाला क्वेश्चन हम लोग नहीं करेंगे, ये परिभाषा देनी है संप्रदान कारक की संस्कृत में, तो इसको आप लोग छोड़ दीजिएगा। ख वाले से हम लोग लेंगे। जनसम्मर्दः कुत्र अस्ति? जनसम्मर्दः तीर्थ स्थाने अस्ति। तो कुत्र के स्थान पे हम लोग तीर्थ स्थान जोड़ लेंगे। भिक्षुका कुत्र तिष्ठन्ति? यहाँ भी कुत्र की जगह पर हम आंसर को लिखेंगे। भिक्षुका मंदिर समीपे तिष्ठन्ति। नेक्स्ट घ में आते हैं हम लोग। राजा केभ्य वस्त्राणि ददाति? तो यहाँ केभ्य के स्थान पर आंसर को हम लोग जोड़ेंगे। राजा ब्राह्मणेभ्य वस्त्राणि ददाति। अंग में हम लोग आ रहे हैं। प्रश्न है, तीर्थ स्थाने जनाः किम कुर्वन्ति? तो आंसर में किम की जगह पर हम लोग आंसर को जोड़ेंगे। तीर्थ स्थाने जना पिंडदानम कुर्वन्ति। तो ये हम लोग का फर्स्ट वाला का जो आंसर है उसको हम लोगों ने कर लिया। अब हम लोग सेकंड में आएंगे। यहाँ पर रिक्त स्थान को भरना है। ब्रैकेट में कुछ शब्द दिए हुए हैं, इसमें से सही वाला ऑप्शन चुन करके हमको यहाँ पर भरना है। तो क में हम लोग आ रहे हैं, सेकंड का क। राजा ब्राह्मणेभ्य वस्त्राणि ददाति। ख में पिता पुत्राय मोदकम आनयति। ग में हम लोग आ रहे हैं, माता पुत्राय प्रार्थनां करोति। घ में है एका महिला पूजाय पुष्पाणि चिनोति।
अंगा में सह देवताभ्याम दुग्धम अर्पयति। च में हो जाएगा कृषकः वृषाय घासम आनयति। छ में है मालाकारः पुष्पेभ्य उपवनं गच्छति। ज में है दुग्धम शरीराय हितकरं भवति। झ में है गुरु शिष्याय क्रुध्यति। य में हो जाएगा माता उमाय फलानि यच्छति। तो ये हम लोगों का सेकंड क्वेश्चन का सारा ऑब्जेक्टिव्स हम लोगों ने, यानी सही ऑप्शन हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग थर्ड वाले में आएंगे। यहाँ भी ब्रैकेट में कुछ शब्द दिए हुए हैं, सही शब्द को सेंटेंस के हिसाब से भरना है। तो थर्ड वाला हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। क में है गुरुः शिशुभ्यः ज्ञानं ददाति। सैनिका देश सेवाय प्राणान् त्यजन्ति। ग में हो जाएगा कुकुरः आहाराय इतस्तत भ्रमन्ति। घ में है जनाः प्राणत्राणाय भोजनं कुर्वन्ति। अंग में सज्जना अन्येभ्य धनं यच्छन्ति। च में हम आ जाएंगे यहाँ पर वृक्षाः परोपकाराय फलन्ति। छ में हम लोग देखेंगे गणेशाय नमः। ज हो जाएगा हमारा शिष्य गुरुवे निवेदयति। डैश झ में हो जाएगा डैश की जगह पर अग्नेय स्वाहा। और य में हमारा यहाँ हम देखेंगे प्रजाभ्य स्वसित।
अब हम लोग फोर्थ को, फोर्थ वाला क्वेश्चन को छोड़ दीजिएगा आप लोग। फिफ्थ में हम लोग आ जाएंगे। यहाँ पे तीन कॉलम दिए हुए हैं और तीनों में शब्द दिए हुए हैं, इन्हें जोड़ करके कंप्लीट सेंटेंस बनाना है हम लोगों को। तो फर्स्ट है वृक्षाः परोपकाराय फलन्ति, समुद्रः परेभ्यः वहति, सूर्य लोकाय प्रकाशयते, सज्जनाः अन्येभ्यः भवन्ति, राजा दरिद्रेभ्यः ददाति, विद्यार्थी ज्ञानाय ययते। अब यहाँ पर सिक्स वाला को फिर आप लोगों को नहीं करना है, इसको छोड़ दीजिएगा। और अंत में हम लोग यहाँ पर देख लेंगे, इसको आप लोग कर लीजिएगा। सही विकल्प इसमें चुनना है। माता कस्मै मोदकानि आनयति, तो माता पुत्राय हो जाएगा इसका सही ऑप्शन। गुरु कस्मै ज्ञानम ददाति, तो यहाँ शिष्याय हो जाएगा। सीता कस्य पुस्तकानि नयति, तो यहाँ लताय हो जाएगा। अहम कस्य दुग्धम पिबामि, यहाँ रक्षाय हो जाएगा। तो ये हम लोगों का इसका एक्सरसाइजेस कंप्लीट हुआ। फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन आंसर्स जो दिया हुआ था उसको आप लोग चैप्टर के अनुवाद को करने के बाद ये वाला प्रश्न, यानी कि जो सबसे फर्स्ट में हम लोगों ने किया था, ये चार प्रश्नों को यहाँ फर्स्ट से लेकर के यहाँ अंग तक, यानी ख से लेकर के अंग तक, इन चारों प्रश्नों को आप लोग कॉपी में कर लीजिएगा। बाकी आप लोगों को करने की, कॉपी में करने की ज़रूरत नहीं है, बुक में ही करके कंप्लीट कीजिएगा।